Welcome to Future Zone Academy. आज हम क्लास ट्वेल्थ के physics की ओर चलते हैं। physics में हमारा चैप्टर थ्री चल रहा था, वैद्युत विभव। आज हम इसका नेक्स्ट पार्ट बनाने जा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ओके, अगर आप हमारे special batch से जुड़ना चाहते हैं तो आप eight seven five five zero eight four one four eight पर संपर्क कर सकते हैं। इसमें स्पेशल क्या है मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। इसमें आपको स्पेशल नोट्स दिए जाएंगे, आपका स्पेशल टेस्ट लिया जाएगा और आपकी परफॉर्मेंस को और बेहतर बनाने के लिए सीट दी जाएंगी, वर्किंग सीट दी जाएंगी। ओके, आइए हेडिंग की ओर चलते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो है विभव प्रवणता। विभव प्रवणता क्या होती है तो मैं आपको बताऊं। वैद्युत क्षेत्र जो होता है ना आपका, अगर उसके अंदर आपका कोई बिंदु ए है और कोई दूसरा बिंदु आपका क्या है बी है, तो अब जब एक बिंदु से दूसरे बिंदु की ओर आवेश जाता है या आवेश चलता है तो आवेश के चलने के साथ साथ दूरी में परिवर्तन होता है और उस दूरी में परिवर्तन के साथ साथ विभव परिवर्तित होता है। क्या होता है? विभव बदलता है। तो अर्थात इसका मतलब क्या हुआ? इसका अर्थ ये हुआ कि विभव में दूरी के सापेक्ष परिवर्तन की जो दर होगी आपकी, वो क्या होगी आपकी? विभव प्रवणता होगी। तो विभव प्रवणता क्या होगी आपकी? विभव में दूरी के साथ परिवर्तन की दर विभव प्रवणता कहलाती है। ओके, इसको हम कैसे प्रदर्शित करते हैं? इसको हम के से प्रदर्शित करते हैं और के बराबर आपका कितना होगा? डी वी बटे डी आर। क्या होगा आपका? के बराबर डी वी बटे डी आर। आप लोग याद रखना, के बराबर कितना होगा आपका? डी वी बटे डी आर। ओके, अगर हम मात्रक की बात करें, अगर हम किसकी बात करें? मात्रक की बात करें, किसकी बात करें? अगर हम मात्रक की बात करें तो इसका मात्रक क्या होगा? आप ध्यान दीजिए यहां पर, वोल्ट प्रति मीटर। तो आप बिल्कुल सिंपल तरीके से बता सकते हैं वोल्ट प्रति मीटर। अगर हम इसकी विमा की बात करें तो विमा आप डायरेक्टली याद रखें, विमा आपकी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ऑप्शनल में क्वेश्चन में आती है। एम एल टी की पावर माइनस तीन, ए की पावर माइनस एक। आप डायरेक्टली इसको याद करने का प्रयास कीजिए। ओके, आइए नेक्स्ट हेडिंग की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी विभव प्रवणता और विद्युत क्षेत्र में संबंध। ये भी आपकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हेडिंग है। तो आपको क्या सिद्ध करना है? विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र में संबंध आपको ज्ञात करना है। तो देखिए पहले हम क्या कर लेते हैं कि वैद्युत क्षेत्र खींच लेते हैं। मान लो ये आपका क्या है? वैद्युत क्षेत्र है।
और इस पर कोई दो बिंदु है, एक हमारे पास क्या है यहाँ पर ए बिंदु, एक हमारे पास क्या है यहाँ पर बी बिंदु है। ओके, जब हम एक आवेश को यहाँ पर इसका मान लो विभव कितना है, इसका मान लो इसका विभव हमारे पास कितना है यहाँ पर वी ए है और यहाँ पर कितना है वी बी। जब हम एक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर ले जाएँगे तो उसका विभव में थोड़ा बहुत परिवर्तन होगा। और आप ध्यान रखना, अगर विभव इस साइड में बढ़ रहा है तो ये वी बी है ना, तो ये आपका वी बी से थोड़ा सा ज्यादा होगा। क्या होगा? थोड़ा सा विभव क्या होगा? ज्यादा होगा। या फिर आप कह सकते हैं इस पर बल कितना होगा आपका, एफ बराबर कितना होगा, क्यू ई। कि अब बल के बल कितना होगा आपका, क्यू ई। तो अब लेकर चलते हैं, जब आप इसको यहाँ से यहाँ तक लेकर जाएँगे तो आपका कार्य कितना होगा, थोड़ा सा कार्य होगा, वो होगा आपका डेल्टा डब्ल्यू बराबर कितना, विभव गुणा आवेश यानी डेल्टा वी गुणा क्यू। ओके, आप देख रहे हैं ये इधर प्लस से माइनस की तरफ किसकी दिशा होती है, वैद्युत क्षेत्र की। जब आप प्लस की ओर बढ़ रहे हैं तो आप विपरीत कार्य कर रहे हैं, क्योंकि ये भी आपका प्लस का आवेश है और प्लस प्लस एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो इसका मतलब आप विरुद्ध में कार्य कर रहे हैं तो आपका कार्य कैसा होगा, माइनस का होगा। कार्य कैसा होगा आपका, ऋणात्मक होगा। आप यहाँ पर ध्यान दीजिए तो आपका यहाँ पर जो कार्य होगा वो आपका ऋणात्मक होगा। डब्ल्यू बराबर आपका वी क्यू होता है, कितना होता है, वी क्यू. ओके, दूसरी बात आप यहाँ पर ध्यान दीजिए तो आपकी पहली समीकरण हो गई। आपका जो कार्य होता है ना वो आपका क्या होता है, एफ गुणा आर भी होता है, यानी दूरी, बल गुणा दूरी भी होता है। आपने अगर यहाँ से यहाँ तक की डी आर दूरी कवर करी है तो कितना होगा, बल गुणा दूरी भी होगा। तो दोनों समीकरण आप देख रहे हैं कि बल के बराबर हैं, सॉरी कार्य के बराबर हैं। अतः आपका क्या हो जाएगा, अतः आपका हो जाएगा डेल्टा वी गुणा क्यू बराबर एफ गुणा डी आर। ये माइनस का है तो ये माइनस का ही रहेगा, तो डेल्टा वी क्यू बराबर एफ का मान कितना होता है, क्यू ई होता है, और डी डी आर है ना, ये डेल्टा आर ही होगा। कितना होगा आपका डेल्टा आर, इसको हम डेल्टा ई लिख लेते हैं। डी का मतलब भी वही होता है यानी छोटा सा, और डेल्टा का मतलब भी वही होता है यानी कि छोटा सा। तो आपका यहाँ पर डेल्टा आर आ जाएगा। तो फाइनली आप डेल्टा वी बटे इधर से ले लेंगे डेल्टा आर, इधर माइनस का हो जाएगा, क्यों से क्यों आपका कट जाएगा और बचा आपका बराबर ई। तो आप देख सकते हैं आपका हो जाएगा ई बराबर माइनस डेल्टा वी बटे डेल्टा आर। इसका मतलब आपका कितना हुआ, इसका मतलब हुआ आपका ई बराबर माइनस डी वी बटे डी आर, और जो कि आपकी क्या है, विभव प्रवणता है। आप इस आर्टिकल को दोबारा से समझिए, मैं आपको दोबारा से रिपीट कराता हूँ। पहले हमको क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र खींचना है, एक बिंदु ए लेना है, एक बिंदु बी लेना है। इसका विभव आपको वी ए मान लेना है, इसका विभव आप कितना मान लेना है, बी वी बी। फिर आप क्या करेंगे, इधर क्यों आवेश को इधर से गति कराएँगे, कितनी दूरी पर, डेल्टा आर, या फिर आप डी आर छोटा सा मान ले, दोनों में कोई फर्क नहीं है, आप डेल्टा को डी भी मान सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे इधर विभव कम होगा, इधर क्या होगा, थोड़ा सा ज्यादा होगा। तो कितना ज्यादा होगा, डेल्टा वी, या फिर आप कह लो डी वी। तो जब आप इधर से इधर ले जाने में विभव के कारण कितना कार्य करा जाएगा, डेल्टा वी बराबर वी गुणा क्यू।
तो आपकी पहली समीकरण हो गई। और जो आपका कार्य होता है वो बल गुणा दूरी भी होता है, तो बल गुणा दूरी मैंने रख दिया, तो दोनों आपके समान है कार्य के बराबर, तो दोनों को बराबर रख लेते हैं। एफ का मान यहाँ से रख लेते हैं, क्यों से क्यों कट जाएगा आपका डी, डी डेल्टा वी बराबर कितना जाए आपका E delta R, delta R को आप नीचे ले आएंगे और डी से रिप्लेस करने के बाद आप क्या देखेंगे, ई बराबर आपका क्या होता है डेल्टा वी बटे डेल्टा आर। या फिर आप क्या कह सकते हैं, ई जो होगा ना आपका वैद्युत क्षेत्र जो आपका होता है वो ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होता है। ओके, आइए नेक्स्ट हेडिंग की ओर बढ़ते हैं। हाँ मैं एक बात बताऊं आपको, ये आपका 2007, 2019, 2020 तीन साल रिपीट हुआ है। ये अच्छा पेपर है, अच्छा क्वेश्चन है आपका, और इसको आप ध्यान से पढ़िए और इसको रिपीट भी करिए। आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा समविभव पृष्ठ। समविभव नाम से ही पता चल रहा है समविभव, तो आपका ऐसा पृष्ठ जिस पर विभव क्या होता है, समान होता है। आप ध्यान दीजिए, एक ऐसा पृष्ठ जिस पर विभव क्या होता है, समान होता है। तो कोई सा भी पृष्ठ हो अगर आपका, अगर सारे सारे बिंदु का विभव क्या हो, आपका बिंदु का विभव अगर क्या हो, समान हो, सारे सारे कोई सा बिंदु अगर इस पृष्ठ पर हो, उसका अगर बिंदु का विभव कितना हो आपका समान हो, तो हम उसको क्या कहते हैं, समविभव पृष्ठ कहते हैं। क्या कहते हैं, समविभव पृष्ठ। आगे चलते हैं, समविभव पृष्ठ के गुण नंबर एक। पहला क्या है कि सभी बिंदुओं पर, सभी बिंदुओं पर विभव समान रहता है। पहला समझ गए होंगे आप, पहला पॉइंट क्या है, सभी बिंदुओं पर विभव समान रहता है, बस परिभाषा से ही आपका क्लियर हो जाएगा। दूसरा आपका क्या होगा, एक बिंदु आवेश को, आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दूसरा पॉइंट, आप ध्यान से समझिए, आप सुनिए अच्छे से क्योंकि मैंने तेजी में लिखा है। तो क्या एक बिंदु आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है। यानी अगर आप है ना इसके एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जा रहे हैं ना किसी आवेश को, तो आपका टोटल कार्य कितना होगा, शून्य होगा। तीसरा जो होता है ना आपका वो क्या होता है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ऑप्शनल में आता है। दो समविभव पृष्ठ कभी भी एक दूसरे को नहीं काटते, क्योंकि यदि ऐसा होता है तो कटान बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं खींचेंगी जो दो अलग-अलग दिशा को प्रदर्शित करेंगी। ऐसा आपने पहले चैप्टर में पढ़ा था वैद्युत बल क्षेत्र बल रेखाओं में, वैद्युत बल रेखाओं में पढ़ा था आपने, दो वैद्युत बल रेखाएं कभी भी नहीं काटती क्योंकि कटान बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं जो दो अलग-अलग दिशा को प्रदर्शित करेंगी, जो कि असंभव है। सेम है बिल्कुल, क्या है, दो समविभव पृष्ठ की कभी भी एक दूसरे को नहीं काटते क्योंकि कटान बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं खींचेंगी जो कि असंभव है, जो कि दो दिशा को प्रदर्शित करेंगी। इसका अर्थ ऐसे हुआ कि जैसे एक व्यक्ति अभी एक जगह यहाँ पर बैठा हुआ है और उसी वक्त उसी समय दूसरी जगह पर भी बैठा है, यानी उसकी दो इमेज बन रही हैं, तो दोनों क्या है, बिल्कुल गलत हैं। आइए नेक्स्ट हेडिंग की ओर चलते हैं। समविभव पृष्ठ खींचना। आपका समविभव बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने टॉपिक वाइज सारे सारे कलेक्ट किए हैं। तो समविभव पृष्ठ आप कैसे कैसे खींचेंगे, पहले हम प्लस के आवेश के कारण लेकर चलते हैं। प्लस का क्यों अगर आपका आवेश है तो आपको पहले वैद्युत क्षेत्र ऐसे करके खींच लेना है। तो उसके बाद ये जो आपका है ना, ये समविभव पृष्ठ होगा। कैसा होगा, ये आपका समविभव पृष्ठ, ये भी आपका क्या होगा, समविभव पृष्ठ होगा। इसी प्रकार अगर आप माइनस का क्यों आवेश लेंगे तो माइनस के क्यों के कारण भी आपका बिल्कुल सेम होगा। इसमें भी आप ऐसे ही बिल्कुल, ये आपके जो पृष्ठ खींच रहा हूँ ना मैं, यहाँ पे क्या होंगे, समविभव पृष्ठ होंगे। और ये आपके अगर इन पर तीर लगाए जाएँ, ये आपकी वैद्युत क्षेत्र की रेखाएँ होंगी, वैद्युत क्षेत्र बल रेखाएँ। ओके, आप इनको आसानी से समझ सकते हैं। तो आपकी वैद्युत बल रेखाएँ जो होती हैं उनके समक्ष आप क्या देखेंगे, समविभव पृष्ठ आपका कैसा होगा, गोलाकार होगा। कैसा होगा, गोलाकार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग की ओर। हेडिंग हमारी एक समान आवेशित कण की एक समान वैद्युत क्षेत्र में गति। तो कैसी गति होगी, तो मैं आपको पहले ही बता देता हूं। मान लो हम क्या कर लेते हैं, एक वैद्युत क्षेत्र स्थापित कर लेते हैं। ये आपका क्या है, वैद्युत क्षेत्र है। फिर हम क्या कर लेते हैं, इसके अंदर प्लस का आवेश या सॉरी प्लस का आवेश हम फेंकते हैं। तो प्लस का है तो प्लस वाला प्रतिकर्षित करेगा तो नीचे की ओर ऐसे जाएगा। तो ये जो आपकी गति हुई, ये आपकी इसका अगर गमन पथ पूछ लिया जाए आपसे, कोई अगर गमन पथ पूछता है तो इसका गमन पथ होता है परवलयकार। और वैसे भी मैं आपको बता दूं ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने नोट्स में भी नोट करके लिखा है और यहाँ पर भी मैं आपको नोट करके ही समझा रहा हूँ, क्योंकि पेपर में पूछ लिया जाता है गमन पथ कैसा होता है, परवलयकार। दूसरी बात, जो इसकी जो गति होती है वो गमन पथ आपको पता लग गया है। और अगर आपको इसका कोई क्या पूछ ले, इसका कोई अगर वेग पूछ ले यानी v पूछ ले, v बराबर कितना होगा, तो आप बिल्कुल आराम से बता सकते हैं। तो आपको क्या होगा याद रखना, टू वी क्यू बटे एम, यानी इसका जो वेग होगा, वेग यानी स्पीड होगी, वो स्पीड कितनी होगी, दो विभव गुणा आवेश बटे उसका द्रव्यमान। आप इस फॉर्मूले से इसका क्या निकाल सकते हैं, वेग भी निकाल सकते हैं। दोनों क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है, ये न्यूमेरिकल में लगेगा, ये आपका ऑप्शनल में पेपर में पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग की ओर। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। तो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, तो मैं आपको बताऊं, जब आप वैद्युत क्षेत्र में एक बिंदु आवेश के विरुद्ध किसी दूसरे बिंदु आवेश को लेकर आते हैं तो जो भी आपका कार्य किया जाता है, कार्य तो किया जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पर ये प्लस का है और ये भी प्लस का है, तो प्लस प्लस के एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। और हम क्या कर रहे हैं, जबरदस्ती से उठाकर इसको पास ले रहे हैं, तो ये कार्य करना पड़ेगा। जो भी आपका कार्य किया जाएगा वो एक ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा।
आप समझ गए होंगे। तो आप एक बार और ध्यान दीजिए, जब आप वैद्युत क्षेत्र में किसी आवेश के विरुद्ध एक आवेश को लेकर आते हैं तो आपको उसके विरुद्ध कार्य करना पड़ता है। जो आप कार्य करते हैं वो आपका वैद्युत स्थिति ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। ओके, इसे हम किससे प्रदर्शित करते हैं? इसको हम यू से प्रदर्शित करते हैं। और किस फॉर्मूले से ज्ञात करते हैं? One upon four pi epsilon zero Q Q zero बटे आर, इस सूत्र से हम इसको ज्ञात करते हैं। यहाँ पर क्यू वन क्यू टू लिख लेता हूँ क्योंकि दोनों आवेश अलग अलग होते हैं। यू बराबर one upon four pi epsilon zero Q Q two बटे आर, इस फॉर्मूले से हम इसकी कैलकुलेशन करते हैं, न्यूमेरिकल में वैल्यू निकालते हैं स्थिति ऊर्जा की। आगे बढ़ते हैं, अध्यारोपण का सिद्धांत, यानी वैद्युत स्थिति ऊर्जा के लिए अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है? अध्यारोपण का सिद्धांत का अर्थ यह होता है कि आप एक निकाय के अंदर अगर खूब सारे आवेश है, Q1 भी है, Q2 भी है, Q3 भी है, Q4 भी है, Q5 भी है, तो आप इनके कारण क्या निकालना चाहते हैं? वैद्युत स्थिति ऊर्जा निकालना चाहते हैं। तो आप कैसे निकालेंगे? तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो आपकी टोटल ऊर्जा होगी वो U1 plus U two plus U three plus dot dot dot, पहले आवेश के कारण जितनी ऊर्जा होगी वो, दूसरे के कारण, तीसरे के कारण, चौथे के कारण, सभी की जो ऊर्जा होगी उसके बीजगणितीय योग के बराबर आपकी टोटल ऊर्जा होगी। तो आप समझ गए होंगे। अध्यारोपण का सिद्धांत ये कहता है कि आपकी किसी निकाय के अंदर किसी एक आवेश पर कुल वैद्युत स्थिति ऊर्जा उनके अलग-अलग आवेश के कारण वैद्युत स्थिति ऊर्जा के बीजगणितीय योग के बराबर होती है, बीजगणितीय योग के बराबर होती है। या फिर आप जब न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे तो आप यहाँ पर ध्यान देंगे, आपको पहले सबकी वैद्युत स्थिति ऊर्जा ज्ञात कर लेनी है और फिर सबको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो ऐड करने के बाद आपकी कुल ऊर्जा निकल जाएगी। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें। Okay, thank you.